जय हिंद साथियों, आज से हम आप लोग के लिए डेली करंट अफेयर का आपको यानी ट्वेंटी क्वेश्चन करवाएंगे। डेली आपको हम करंट अफेयर का ट्वेंटी क्वेश्चन करवाएंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे। सभी क्वेश्चन आपको नहीं करवाएंगे, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसी को हम करवाएंगे। ये क्वेश्चन हम कहाँ से करवाएंगे तो ये भी आपको बता देते हैं। एस पी डी, ध्यान दीजिए, एस पी डी और एडुटेरिया, एस पी डी एडुटेरिया और आपका जो भी मैगजीन है जहाँ से मुझे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मिलेगा वहाँ से आपको हम कवर करवाएंगे। लेकिन आपको एस पी डी और एडुटेरिया को आप पढ़ लेते हैं तो आपको इससे बाहर क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। जैसे आपको पिछले बार जो आपका BPSC शिक्षक भर्ती का एग्जाम था उसमें आपको हम इसी तरह से आपको हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को करवाए थे, मात्र जो आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उससे ही आप हम आपको करवाए थे करंट अफेयर का। तो उसी में से आपका जो पाँच से छः क्वेश्चन आया था करंट अफेयर का, ये सभी आपको यहीं से मिला था। यदि आपको ये भरोसा नहीं हो रहा है तो आप जाइए, आप करंट अफेयर के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ आप देखिएगा सभी वीडियो को आप देखेंगे, उसमें आपको सभी क्वेश्चन मिल जाएंगे जो आपका इस बार करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछा था, चाहे वन टू फाइव में पूछा था, चाहे आपका ये नाइन टू टेंथ में पूछा था, चाहे अलेवन ट्वेल्थ में पूछा था, सभी में आपका जो भी करंट अफेयर का क्वेश्चन था उसी में सबका क्वेश्चन था। तो आपको हम जितना करवा देंगे करंट अफेयर का क्वेश्चन उतना ही आप पढ़ के जाएंगे तो ये कन्फर्म है आपके एग्जाम में जितने क्वेश्चन आएंगे सभी क्वेश्चन आपका बन जाएगा। इसके लिए आपको ये डेली आपको ये क्लास देखना होगा और रिवाइज भी आपको करते रहना होगा, ठीक है। इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको पीडीएफ भी आपको हम टेलीग्राम पर अपलोड कर देंगे, आप टेलीग्राम से इस पीडीएफ का डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे आपको रिवाइज करने में आसानी हो। तो चलिए हम आज से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपका फर्स्ट है, क्वेश्चन है कि पीएम मोदी ने Hindustan Aeronautics Limited greenfield helicopter factory का उद्घाटन किस राज्य में किया है? ये क्या आपका कर्नाटक राज्य में, याद रखिएगा कहाँ किया है, कर्नाटक राज्य में इसका उद्घाटन किया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेकंड है, क्वेश्चन सेकंड है, क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में यूरोपियन संघ ने किस वर्ष से गैस और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो यह कि आपका वर्ष 2035 से, यानी 2035 से यूरोपियन संघ ने, यानी यूरोपियन संघ गैस और डीजल के कारों को बिक्री पर प्रतिबंध लगा देंगे, इसका घोषणा अभी किया है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्ड है, क्वेश्चन है कि पुरुष पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का टाइटल किसने जीता है? ये जीता आपका जर्मनी, याद रखिएगा किस टीम ने जीता है, तो जर्मनी टीम ने जीता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर है, क्वेश्चन है कि सऊदी अरब की सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन है जो इंटरनेशनल स्पेस सेंटर के लिए एक मिशन में शामिल है? तो ये है रियाना वर्नावी। कौन है? यह है रियाना वर्नावी। इस नाम को याद रखिएगा, ये आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है, क्वेश्चन है कि पीएम मोदी ने किस राज्य में जल जन जल जन अभियान का उद्घाटन किया है? तो ये किया है राजस्थान राज्य में। याद रखिएगा, पीएम मोदी ने जल जन अभियान का उद्घाटन राजस्थान राज्य में किया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्स है। क्वेश्चन है कि भारत उज्बेकिस्तान भारत उज्बेकिस्तान द्विवार्षिक सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास डस्टलिक 2023 का आयोजन किस राज्य में किया गया? ये क्या आपका उत्तराखंड राज्य में। यहाँ आपका दो चीज़ याद रखना है कि आपसे ये भी पूछ सकता है कि डस्टलिक सैन्य अभ्यास किन देशों के बीच हुआ है, तो भारत और उज्बेकिस्तान के बीच हुआ है। और दूसरी बात ये कहाँ हुआ है, तो ये उत्तराखंड में हुआ है। तो इस दोनों को आप याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवन है। क्वेश्चन सेवन है, क्वेश्चन कर आपका कि किस देश को किस देश को संयुक्त राष्ट्र सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है भारत को। तो ये भी आपका महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका एट है। क्वेश्चन है दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया है? तो ये चुना गया आपका आर आर मूवी को, ऑप्शन आपका सी होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नाइन है। क्वेश्चन आपका नाइन है। क्वेश्चन है किस राज्य सरकार ने लाडली बहना नामक योजना शुरू की है? तो ये क्या आपका मध्य प्रदेश सरकार ने लाडली बहना योजना किस राज्य ने शुरू किया है? ये क्या आपका मध्य प्रदेश सरकार ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका टेन है। क्वेश्चन है क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाई कोर्ट कौन बन गया है? तो ये आपका केरल हाई कोर्ट। ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि क्षेत्रीय भाषा में क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट बना है केरल हाईकोर्ट, ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका इलेवन है। क्वेश्चन है वंदे भारत वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? ये बनी है सुरेखा यादव। याद रखिए वंदे भारत एक्सप्रेस की पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? सुरेखा यादव बनी है। इसे आप याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका ट्वेल्व है। क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन कौन सा देश ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बना है? ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बना है, तो ये बना है मिस्र। याद रखिएगा कौन बना है? मिस्र बना है, ऑप्शन आपका ए होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन तेरह है। क्वेश्चन है आठ मार्च दो हज़ार तेईस को किस अभियान थीम के साथ अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया? तो आप देखिए याद रखिए, अब आपका जो क्वेश्चन पूछता है उसमें आपका दिवस न पूछकर उसका थीम पूछता है, तो थीम आपका महत्वपूर्ण है, तो दिवस के साथ साथ आप उसका थीम भी याद रखिए। तो आठ मार्च को महिला दिवस मनाया है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया है, और इसका थीम क्या था? ये था आपका इम्ब्रास इक्वलिटी, ऑप्शन आपका बी होगा, इम्ब्रास इक्वलिटी ऑप्शन बी होगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन का चौदह है। क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी, हाल ही में जारी हुई वर्ष दो हज़ार तेईस के ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को पचपन देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को बयालीसवां स्थान मिला है। याद रखिए ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को बयालीसवां रैंक मिला है, इसको आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका पंद्रह है। क्वेश्चन है कि भारतीय वायुसेना, भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर कौन बनी है? तो ये बने आपका शैलजा धामी। याद रखिए भारतीय वायुसेना में लड़ाकू विमान की पहली महिला कमांडर कौन बनी है? तो ये बनी है शैलजा धामी। इसे भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका सोलह है। क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने, हाल ही में किसने प्रित्जर आर्किटेक्चर प्राइज दो हज़ार तेईस जीता है? तो ये जीता आपका याद रखिए sir David Chipperfield, option A होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका सत्रह है। क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी हुई वर्ष दो हज़ार तेईस के वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स यानी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत का कौन सा स्थान मिला है? तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत को एक सौ छब्बीसवां स्थान मिला है, तो इसे आप याद रखेंगे, ये भी आपका महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका अठारह है। क्वेश्चन अठारह है कि कौन सा राज्य, कौन सा राज्य सौ परसेंट विद्युत, विद्युतीकृत रेलवे नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो ये बना हरियाणा राज्य। याद रखिएगा, यानी हरियाणा राज्य में सौ परसेंट रेलवे का विद्युतीकरण हुआ है। इसे ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसे आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका उन्नीस है। क्वेश्चन है कि जिस स्थान पर चंद्रयान थ्री, जिस स्थान पर चंद्रयान थ्री का मून लैंडर उतरा वह स्थान अब क्या कहलाएंगे? यानी जहां पर चंद्रयान थ्री का लैंडर यानी उतरा है उस स्थान को क्या नाम दिया गया है? तो उस ना इस स्थान को दिया है शिव शक्ति पॉइंट। याद रखिए जिस स्थान पर चंद्रयान थ्री उतरा है उस स्थान को नाम दिया है शिव शक्ति पॉइंट। ये भी आपका महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसे आप याद रखेंगे, शिव शक्ति पॉइंट इसका नाम दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी है। क्वेश्चन है पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की है? तो ये किया है तेईस अगस्त को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि तेईस अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस की घोषणा की है, यानी प्रत्येक वर्ष तेईस अगस्त को सॉरी राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया जाएगा। देखिए ये क्यों ऐसा किया है, तो इसलिए क्योंकि तेईस अगस्त को ही यानी तेईस अगस्त को ही चंद्रयान थ्री मून पर लैंड किया था। ठीक है, मून पर लैंड किया था यानी चंद्रमा पर चंद्रयान थ्री तेईस अगस्त को ही लैंड किया था, इसीलिए तेईस अगस्त को राष्ट्रीय, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की है। तो ये भी आपका महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे आप याद रखेंगे।
तो ये था आपका ट्वेंटी प्रश्न। तो आपको हम आज से आपके लिए हम Current affairs का भी ट्वेंटी प्रश्न का एक सेट स्टार्ट किए हैं, जो आपको daily twenty question important question करवाएंगे, फालतू क्वेश्चन एक भी नहीं करवाएंगे। जो भी हम क्वेश्चन करवाएंगे सभी आपका महत्वपूर्ण होंगे, ठीक है। तो इस सभी क्वेश्चन को आप एक बार याद कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन रहेगा, इतना आपको मानकर चलना है, ठीक है। तो अभी से हम इसीलिए स्टार्ट किए हैं क्योंकि मान लीजिए अभी आपका एक महीना का समय है एग्जाम का, मान लीजिए, या पच्चीस दिन का समय है, तो इतने दिन में आपको इतना Current affairs आपको यानी कवर करवा देंगे जिससे आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम में ना छूटे, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं आपका कि BPSC शिक्षक भर्ती के लिए ही है, ये आपका Bihar ssc में भी आपको काम आएगा, और ये आपका Bihar daroga के भी एग्जाम में काम आएगा, और ये आपको बिहार पुलिस के एग्जाम में भी काम आएगा। तो सभी एग्जाम में ये आपका Current affairs काम आएगा। तो ऐसा नहीं है कि ये BPSC शिक्षक भर्ती के लिए ही है, ठीक है। तो Current affairs है तो ये किसी भी एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। तो ये मैं ये मेरा आपका आज का पहला सेट था। तो आप लोग बताइएगा कि ये आपको कंटिन्यू रखिए या ना रखिए, इसका आप जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।